Hello friends, KIAAN MODICARE में आपका स्वागत है। मेरे चैनल में तो आपको modicare से related new update, unboxing and product review. इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ यूट्यूब को साथ हम अपना modicare बिजनेस कैसे ग्रो करें। अगर आप अपना यूट्यूब का चैनल बनाने की सोच रहे हैं तो सोचिए कि आपके पास दो ऑप्शन है, एक तो shorts का और एक यूट्यूब लॉन्ग वीडियो का। अगर आप लॉन्ग वीडियो बनाना चाहते हैं तो आपके पास two to three hours regularly होने चाहिए। लॉन्ग वीडियो के क्या बेनिफिट्स हैं यूट्यूब में? आपको आपने प्रोडक्ट डिटेल दिया, आपको कीवर्ड सर्च करना पड़ेगा, title, tag, thumbnail, description and इसके साथ साथ थोड़ा सा टाइम टेकिंग होता है क्योंकि लॉन्ग वीडियो में एडिटिंग काफ़ी करनी पड़ती है। और shorts वीडियो इस समय काफ़ी डिमांडिंग है और इसकी रीच भी ज़्यादा है। टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन तो आपको shorts में भी लगाना पड़ेगा, बट आपको थोड़ा सा कम समय लगेगा। शॉर्ट वीडियो की रीच इस समय बढ़ गई है और shorts के चैनल भी मोनेटाइज होने लगे हैं। इसके साथ साथ आप आई कार्ड पे मैं एक वीडियो का लिंक दे दूंगी, ऑनलाइन शॉप कैसे खोलें, उससे लिंक क्रिएट करके आप डिस्क्रिप्शन में दे सकते हैं, जिससे आपके कस्टमर और बढ़ेंगे। बात करते हैं कि shorts टाइम टेकिंग है या लॉन्ग वीडियो। मेरे हिसाब से दोनों ही अच्छी है, डिपेंड करता है आपकी टाइमिंग के ऊपर कि आपके पास कितना समय है। मैं अपने चैनल में लॉन्ग और shorts दोनों ही डालती हूँ और दोनों ही में से shorts में बहुत कम समय लगता है क्योंकि वन मिनट के अंदर हम काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट की डिटेल, demo या बेनिफिट बता करके वीडियो अपलोड कर सकते हैं। यूट्यूब में अगर आप चैनल ओपन करने की सोच रहे हैं तो कंसिस्टेंसी में आपको वीडियो अपलोड करना होगा। ऐसा नहीं कि आपने एक दिन वीडियो अपलोड किया और वन वीक तक की गायब, नो, ये आपकी बेनिफिट नहीं होगा। अगर आप shorts डालते हैं तो वन वीडियो रेगुलरली, और अगर आपके पास ज़्यादा समय है तो टू वीडियो भी आप मॉर्निंग इवनिंग में डाल सकते हैं। अगर आप लॉन्ग वीडियो बनाने का सोच रहे हैं, अपनी टीम को फुल डिटेल्स ट्रेनिंग का, वह भी बेनिफिट, बेनिफिट है, पर आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से वर्क अपने ऊपर ले सकते हैं। मेरे पास ज़्यादा समय नहीं रहता, पर मेरा चैनल काफ़ी पुराना है, इसलिए मैं लॉन्ग वीडियो भी डालती हूँ और शॉर्ट वीडियो भी डालती हूँ, क्योंकि 2023 में shorts की काफ़ी डिमांड हो गई है और मुझे लगता है shorts क्रिएट करना बहुत इजी है अकॉर्डिंग टू लॉन्ग वीडियो।
क्या बेनिफिट्स होंगे shorts वीडियो से? एक तो इसकी रीच ज़्यादा है, आपको कस्टमर मिलेंगे और अगर आपकी टीम ना भी बढ़ पाती है तो आपकी प्रोडक्ट सेलिंग तो होगी ही होगी। अब डिपेंड करता है आप कैसे तरीके से वीडियो शूट करते हैं। वीडियो शूट को काफ़ी थोड़ा सा इंटरेस्टिंग करिए, विद सॉन्ग करिए, ताकि आपके वीडियोस को लाइक किया जाए। जितने ज़्यादा लाइक एंड कमेंट मिलते हैं रीच बढ़ती जाती है। कौन से ऐप यूज़ करती हूँ ये भी शेयर करूँगी लास्ट में वीडियो के। अगर आप वीडियो यूट्यूब का चैनल ओपन करना चाहते हैं तो आप यूट्यूब में ही ट्रेनिंग ले सकते हैं। यूट्यूब में काफ़ी सारे चैनल ऐसे हैं जो आपको फ्री में चैनल बनाना भी सिखाएंगे, उनकी कुछ सेटिंग भी करना सिखाएंगे। उसके साथ आप अपना ग्रो अप कर सकते हैं। shorts में आप अपने प्रोडक्ट की demo करके अपनी टीम के साथ शेयर करते हैं। हम अपनी टीम तो ग्रो कर लेते हैं पर उनको प्रोडक्ट के बारे में पता ही नहीं होता है, क्योंकि आजकल ना ही किसी के पास टाइम है ट्रेनिंग में आने का, ना ही मीटिंग में आने का, ना ही इवेंट में आने का। इससे क्या होता है कि अधूरा ज्ञान होता है। जब तक हम अपनी टीम को नॉलेजेबल नहीं बनाएंगे तब तक हमारी टीम ग्रो नहीं कर पाएगी और हमारा भी बेनिफिट नहीं होगा। इसलिए इन छोटे-छोटे स्टेप से आप अपनी टीम को ग्रो भी कर सकते हैं, उनको इन्फॉर्मेशन भी दे सकते हैं और आपके लिए टारगेट अचीव करना भी बहुत ही आसान होगा। मैं यूट्यूब के लिए काइन मास्टर यूज़ करती हूँ एडिटिंग के लिए, और सारी शूट जो है मैं मोबाइल से ही करती हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा तामझाम के लिए मेरे पास टाइम नहीं है। उसके बाद मैं सॉन्ग्स जो है आपका यूट्यूब लाइब्रेरी से ही ले लेती हूँ और shorts में आप आपको उसके आइकन में सॉन्ग्स मिलते हैं। उसके बाद एडिटिंग हो गया, सॉन्ग्स हो गया, लाइटिंग मैं नॉर्मली लाइटिंग में यूज़ करती हूँ, मैं कोई भी एक्स्ट्रा लाइटिंग नहीं करती। आप अगर यूज़ करना चाहें एक स्टैंड ले सकते हैं, लीड लगा वैसे आते हैं आजकल, सर्च करके आप दे सकते हैं, जिसे ट्रिपॉड कहते हैं। इस तरीके से आप वन थाउजेंड रुपये के इन्वेस्टमेंट में shorts की वीडियो बना सकते हैं और चैनल को ओपन कर सकते हैं और अपना बिजनेस ग्रो कर सकते हैं। आपके पास बहुत सारे कुछ ऐसे भी कस्टमर आएंगे जो आपको कॉल करेंगे बट इन्फॉर्मेशन लेंगे, joining नहीं करते हैं। उसके बाद कई बार ऐसे होंगे जो ज्वाइन होंगे परचेजिंग नहीं करेंगे। तो इस तरीके की थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है क्योंकि आपका तो टाइम लगता है ना, टाइम तो लगता है, बट सम टाइम हमने कुछ लोग मिसलीड भी करते हैं, इसलिए इनसे बचें क्योंकि मेरे साथ ऐसा हो चुका है, इसलिए मैं आपके साथ इस एक्सपीरियंस को शेयर कर रही हूँ। अब बात करते हैं कि कितना टाइम देना होगा हमें यूट्यूब में चैनल के लिए। अगर आप लॉन्ग वीडियो बनाते हैं तो पर डे आपको टू टू थ्री आवर्स देने होंगे। शूट करेंगे, एडिटिंग करेंगे, सॉन्ग्स डालेंगे, एनिमेशन करेंगे, अपलोडिंग करेंगे, टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन, थंबनेल, इन सब के साथ आपको टू टू थ्री आवर्स लग जाते हैं। अब बात करते हैं shorts में। shorts को बनाने में आपको एक मिनट लगेगा। एडिटिंग आपने थोड़ी बहुत कर दी, सो सॉन्ग डाल दिया, इसके बाद आपको may be title tag description तो इसमें भी डालना होता तो वन आवर लग जाएगा। But this is very useful. आज के समय में डिजिटल मार्केटिंग बढ़ती जा रही है और यूट्यूब इसका एक बेस्ट प्लेटफॉर्म है जिससे आप अपने बिजनेस को ग्रो सकते हैं। आई होप कि आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो। अगर आपको किसी भी तरीके की क्वेरी हो तो आप कमेंट में कर सकते हैं, मैं आपको ज़रूर आंसर दूंगी। Thank you.